फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आज का हमारा टॉपिक है confession and recording of statement under section 164 and section 161। Hey everybody, मैं हूं आपका होस्ट नितेश एंड आप देख रहे हैं judiciary cracker. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कन्फेशन क्या होता है, कन्फेशन को कौन रिकॉर्ड करता है, कन्फेशन को रिकॉर्ड करने की क्या प्रक्रिया है, क्या प्रोसीजर है और क्या सावधानी, क्या प्रिकॉशंस हमें लेने हैं कन्फेशन को रिकॉर्ड करते वक्त। 164 के अंदर स्टेटमेंट्स कैसे रिकॉर्ड होते हैं, उन्हें कौन रिकॉर्ड करता है, उनको रिकॉर्ड करने का ऑब्जेक्ट क्या है, और साथ ही हम देखेंगे कि पुलिस ऑफिसर और विटनेसेस का एग्जामिनेशन कैसे करते हैं, उनकी एविडेंशियरी वैल्यू क्या होती है जो स्टेटमेंट्स पुलिस ऑफिसर रिकॉर्ड करते हैं, और अगर पुलिस ऑफिसर ने देरी की है विटनेसेस के स्टेटमेंट रिकॉर्ड करने में तो उसका क्या इफेक्ट आएगा ट्रायल पे। ये सारी बातें जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, क्योंकि बेल आइकन पे क्लिक करने से ही आपको नए वीडियोस के अपलोड होने का नोटिफिकेशन सबसे पहले आएगा। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कन्फेशन क्या होता है। अब कन्फेशन जो वर्ड है, कन्फेशन जो शब्द है, वो कहीं पे भी डिफाइन नहीं है, कहीं पे भी कोई भी स्टैट्यूट के अंदर डिफाइन नहीं है। कन्फेशन को एक बेसिक लैंग्वेज में हम बोलते हैं, confession is an admission of guilt. कोई भी गिल्ट का, कोई भी क्राइम का, क्राइम को स्वीकार करना ही कन्फेशन कहलाता है। अब ये जो कन्फेशन है ये कब हम कर सकते हैं? कन्फेशन कब हम कर सकते हैं? कन्फेशन हम हमेशा इन्वेस्टिगेशन के दौरान ही कर सकते हैं। ध्यान की बात है, ध्यान रखने वाली बात है फ्रेंड्स कि इन्वेस्टिगेशन के दौरान ही कन्फेशन किया जा सकता है, इंक्वायरी और ट्रायल के दौरान नहीं। ये क्वेश्चन एमसीक्यूज में, प्रीलिम्स में, जुडिशरी में बहुत बार पूछा जाता है कि कन्फेशन कब किया जाता है, थोड़े से ट्विस्ट और टर्न्स के साथ। पर हमें गांठ बांध लेनी है दिमाग में कि कन्फेशन कब कर सकते हो, इन्वेस्टिगेशन के दौरान, बस दूसरा और कुछ नहीं देखना है कि कन्फेशन को सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्टिगेशन के दौरान ही किया जाता है, इंक्वायरी और ट्रायल के दौरान नहीं कर सकते हो। इंक्वायरी और ट्रायल के स्टार्ट होने से पहले तक आप कन्फेस कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, अब एक क्वेश्चन दिमाग में आता है कि कन्फेशन तो हम इन्वेस्टिगेशन के दौरान ही कर सकते हैं, तो जब हम ट्रायल और इंक्वायरी के दौरान कोई गिल्ट का एडमिशन करते हैं तो वो क्या कहलाता है? उसे हम बोलते हैं प्लीड गिल्टी। वो कहलाता है प्लीड गिल्टी। अब इसके वर्ड्स में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों का मतलब एक ही है, बस थोड़ा सा वर्ड अलग अलग है कि अगर इन्वेस्टिगेशन के दौरान हम गिल्ट का एडमिशन करते हैं तो वो कहलाता है, वो कहलाता है कन्फेशन, और अगर हम इंक्वायरी या ट्रायल के दौरान करते हैं तो वो पीजी कहलाता है। शॉर्ट फॉर्म में हम इसे पीजी बोलते हैं, दैट मीन्स प्लीड गिल्टी।
चलिए अब देखते हैं कि Confession को कौन रिकॉर्ड कर सकता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बार बार प्रीलिम्स में पूछा जाता है कि Confession या स्टेटमेंट्स को जो होता है वो कौन रिकॉर्ड कर सकता है section 164 के अंदर। ध्यान रखना, Confession को हमेशा जुडिशियल मजिस्ट्रेट या मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट ही रिकॉर्ड कर सकता है, कोई भी मजिस्ट्रेट Confession को रिकॉर्ड नहीं कर सकता है। इसका मतलब क्या है कि एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट जो होते हैं वो Confession को रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं, साथ ही वो पुलिस ऑफिसर भी Confession को रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं जिनको मजिस्ट्रेट की पावर कन्फर की गई है। ध्यान रखना। अब वापस हम आते हैं, Confession को कौन रिकॉर्ड कर सकता है? सिर्फ जुडिशियल मजिस्ट्रेट और मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट ही Confession को रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि कोई भी magistrate, any magistrate can not record confession, यानी एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट एम्पावर नहीं है कि वो Confession को रिकॉर्ड करे। साथ ही वो पुलिस ऑफिसर भी Confession रिकॉर्ड नहीं कर सकता जिसको मजिस्ट्रेट की पावर दी गई है, जिसको मजिस्ट्रेट की पावर कन्फर की गई है। अब एक क्वेश्चन प्रीलिम्स में बहुत बार पूछा गया है, बहुत जगह, और डीजेएस में भी स्पेशली पूछा गया है कि क्या स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट जो crpc के अंडर अपॉइंट होता है, ध्यान से सुनना फ्रेंड्स, क्या स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट जो crpc के अंडर अपॉइंट होता है क्या वो Confession रिकॉर्ड कर सकता है? तो इसका आंसर है no, special judicial magistrate confession record नहीं कर सकता है। ध्यान रखना फ्रेंड्स। चलिए आगे बढ़ते हैं कि Confession को रिकॉर्ड करने का प्रोसीजर क्या होगा। Confession को जो रिकॉर्ड करने का प्रोसीजर हो-, होगा वो section 281 crpc के अकॉर्डिंग चलेगा। यानी आप अक्यूज्ड के एग्जामिनेशन का रिकॉर्ड कैसे करते हैं, अक्यूज्ड का एग्जामिनेशन आप कैसे रिकॉर्ड करते हैं, उसी के अकॉर्डिंग, उसी के तहत सेम वैसे ही आप Confession को रिकॉर्ड करेंगे। इसका मतलब क्या है, सेक्शन 281 क्या बताता है? सेक्शन 281 दो बातें करता है कि अगर एमएम मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट अगर रिकॉर्ड करता है एग्जामिनेशन अक्यूज्ड का तो वो सिर्फ सब्सटेंस बताएगा। एमएम जो होता है वो सिर्फ सब्सटेंस लिखता है एग्जामिनेशन का, और अगर जुडिशियल मजिस्ट्रेट रिकॉर्ड करता है तो उसको डिटेल में करना पड़ता है। अगर जुडिशियल मजिस्ट्रेट करता है रिकॉर्ड तो उसे डिटेल में करना पड़ेगा, फुल लिखना पड़ेगा और अक्यूज के द्वारा साइन भी होगा। ध्यान रखिए। तो प्रोसीजर क्या हुआ Confession को रिकॉर्ड करने का, वो सेक्शन 281 crpc के अकॉर्डिंग रिकॉर्ड होगा। वो मजिस्ट्रेट और अक्यूज के द्वारा Confession साइन किया हुआ होगा और मजिस्ट्रेट सेटिस्फाइड होना चाहिए, अटमोस्ट इंपॉर्टेंट, मजिस्ट्रेट सेटिस्फाई होना चाहिए कि Confession जो है वो वॉलेंटरी किया गया है। अगर इनवॉलेंटरी Confession है या मजिस्ट्रेट को सस्पिशन होता है कि इससे ज़बरदस्ती कन्फेस करवाया जा रहा है तो मजिस्ट्रेट Confession रिकॉर्ड नहीं करेगा। ध्यान रखना फ्रेंड्स, Confession हमेशा वॉलेंटरी होता है।
फिर जो Confession रिकॉर्ड करेगा, Confession रिकॉर्ड करने के बाद उसके फुट पे एक वार्निंग नोट लिखा जाएगा कि मैंने अक्यूज्ड को वार्निंग दी थी कि आप Confession करने के लिए बाउंड नहीं हैं और अगर आप Confession करते हैं तो ये आपके अगेंस्ट में एविडेंस की तरह यूज़ किया जाएगा। अब हम देखते हैं कि Confession को रिकॉर्ड करते वक्त क्या प्रिकॉशंस बरतनी है, क्या सावधानियां बरतनी है। ये अटमोस्ट ज़रूरी है। अगर ये सावधानियां नहीं बरती गई है तो Confession की कोई वैल्यू नहीं रह जाती है। तो सबसे पहले Confession रिकॉर्ड करने से पहले क्या करेगा, मजिस्ट्रेट अक्यूज्ड को इन्फॉर्म करेगा। जैसा कि अभी हमने थोड़ी देर पहले बोला कि मजिस्ट्रेट अक्यूज्ड को इन्फॉर्म करेगा कि वो बाउंड नहीं है Confession करने के लिए। दूसरा पॉइंट, Confession कभी भी ओथ पे नहीं होता है। ये बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं section 164 crpc रीड करते वक्त। 164 crpc के अंदर अगर Confession रिकॉर्ड हो रहा है तो वो ओथ पे नहीं होता है, और section 164 crpc के अंदर अगर स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड हो रहे हैं तो वो ओथ पे लिए जाते हैं। चलिए वापस आते हैं इधर कि Confession रिकॉर्ड करते वक्त क्या सावधानियां बरतनी है। अक्यूज को पहले इन्फॉर्म करेगा कि वो Confession करने के लिए बाउंड नहीं है, Confession को ओथ पे नहीं लिया जाएगा, ठीक है। अगर Confession को रिकॉर्ड नहीं किया जाएगा, अगर वो वॉलंटरी नहीं है, Confession इन्फॉर्म, अ, अक्यूज को इन्फॉर्म किया जाएगा कि अगर वो Confession नहीं करना चाह रहा है, is not willing to confess, तो उसे पुलिस कस्टडी में डिटेन नहीं किया जाएगा, उसे पुलिस कस्टडी में नहीं भेजा जाएगा। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, जब Confession रिकॉर्ड करते हैं तो पुलिस ऑफिसर नहीं होता है वहाँ। Confession रिकॉर्ड करते वक्त पुलिस ऑफिसर नहीं होता है। तो Confession को हम पूरा अगर समअप करें कुछ चार पांच पॉइंट्स के अंदर, तो Confession सबसे पहले क्या होता है, एडमिशन ऑफ गिल्ट होता है। Confession को कौन कर सकता है, जुडिश रिकॉर्ड कर सकता है जुडिशियल मजिस्ट्रेट या मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, कोई भी मजिस्ट्रेट रिकॉर्ड नहीं कर सकता है। Confession कब रिकॉर्ड किया जाता है, सिर्फ इन्वेस्टिगेशन के दौरान, इंक्वायरी और ट्रायल से पहले, इन्वेस्टिगेशन के दौरान। और अगर इंक्वायरी और ट्रायल के दौरान किया जाता है तो उसे प्लीड गिल्टी बोला जाता है। Confession जो होता है वो वॉलंटरी होना चाहिए। Confession रिकॉर्ड करने से पहले मजिस्ट्रेट सेटिस्फाई होना चाहिए कि Confession वॉलंटरी है, और उसे एक वार्निंग देनी है अक्यूज्ड को कि अगर आपने कन्फेस, Confession किया तो ये आपके अगेंस्ट में एज एन एविडेंस यूज होगा। ठीक है फ्रेंड्स। और साथ में एक इन्फॉर्मेशन और देनी है अक्यूज्ड को कि अगर आप Confession नहीं करना चाहते हैं तो आपको पुलिस कस्टडी में नहीं भेजा जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखेंगे हम कि section 164 के अंदर स्टेटमेंट्स कैसे रिकॉर्ड होते हैं, स्टेटमेंट्स कैसे रिकॉर्ड किए जाते हैं। सबसे पहले हम यही देखते हैं कि स्टेटमेंट्स इसको 164 के अंदर स्टेटमेंट्स को रिकॉर्ड कौन कर सकता है। रिकॉर्ड सेम चीज़ section 164 के अंदर स्टेटमेंट्स को वही रिकॉर्ड कर सकता है जो Confession रिकॉर्ड कर सकता है। इसका मतलब क्या हुआ, जुडिशियल मजिस्ट्रेट या मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट ही section 164 के अंदर स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड कर सकते हैं।
अब क्वेश्चन आता है कि स्टेटमेंट रिकॉर्ड किस मैनर में किया जाएगा। तो स्टेटमेंट जो रिकॉर्ड किया जाएगा वो सेक्शन 274, 275, 276 crpc के अकॉर्डिंग किया जाएगा। सेक्शन 274 क्या बोलता है कि समन केसेस और इंक्वायरीज के दौरान रिकॉर्ड कैसे किया जाएगा। 275 बोलता है वारंट केसेस के दौरान कैसे रिकॉर्ड किया जाएगा। 276 बोलता है कि जब कोर्ट ऑफ सेशन ट्रायल होता है तो उसके दौरान रिकॉर्ड कैसे किया जाएगा। तो सेम मैनर जैसे सेक्शन 274, 275, 276 में उसी के अकॉर्डिंग section 164 के स्टेटमेंट रिकॉर्ड किए जाएंगे जुडिशियल मजिस्ट्रेट या मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के द्वारा। अब एक चीज़ जो डिफरेंशिएट करती है स्टेटमेंट अंडर section 164 और Confession को, कि Confession कभी भी ओथ पे नहीं होता, पर स्टेटमेंट्स जो है section 164 के वो ओथ पे ही लिए जाएंगे, ओथ पे ही रिकॉर्ड किए जाएंगे। और section 164 के स्टेटमेंट्स है जो कंपलसरी है जब फीमेल के अगेंस्ट ऑफेंसेस होते हैं, तो यानी फीमेल के अगेंस्ट कौन से ऑफेंसेस की बात कर रहा हूँ यहाँ मैं, यहाँ मैं आईपीसी के वो ऑफेंसेस की बात कर रहा हूँ तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौपन, तीन सौ चौपन बी, तीन सौ चौपन सी, तीन सौ चौपन डी, three seventy six, three seventy six A, three seventy six A B, three seventy six B, three seventy six C, three seventy six D, three seventy six E, three seventy six D A, three seventy six D B और सेक्शन 509, ध्यान रखना साथ में यहाँ पे ऐड किया गया सेक्शन 509 को भी। चलिए आगे दे-, आगे अब हम देखेंगे, ये अभी तक हमने देखा कि Confession क्या होता है, कैसे रिकॉर्ड होता है, क्या किया जाता है, Confession के लिए क्या ज़रूरी है, रिकॉर्ड करने से पहले क्या वार्निंग्स है। और फिर हमने देखा कि स्टेटमेंट्स कैसे रिकॉर्ड किए जाते हैं 164 के अंदर, उन स्टेटमेंट्स को और कौन रिकॉर्ड करता है और उन स्टेटमेंट्स का रिकॉर्ड कैसे किया जाता है। अब हम देखेंगे कि जो पुलिस ऑफिसर जो विटनेसेस का एग्जामिनेशन करते हैं वो एग्जामिनेशन कैसे होता है, पुलिस ऑफिसर विटनेसेस कौन से विटनेसेस को पुलिस स्टेशन में बुला सकता है या कौन से विटनेसेस को पुलिस स्टेशन में पर्सनली नहीं बुला सकता है, आईओ विटनेसेस को कैसे एग्जामिनेशन करेगा, क्या जो स्टेटमेंट्स पुलिस ऑफिसर को दिए जा रहे हैं वो साइन होने ज़रूरी है, ये सारी बातें हम देखेंगे अब आने अभी अपने इस टॉपिक में कि विटनेसेस का एग्जामिनेशन पुलिस ऑफिसर कैसे करते हैं, जो कि सेक्शन है 160, जो कि है सेक्शन 160, 161 और 162। हम तीनों इस टॉपिक के अंदर क्लब इन करके स्टडी करेंगे। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि आईओ के पास जो है section 160 के अंदर पावर है कि वो विटनेस को कंपेल कर सकता है एक रिटन ऑर्डर के दौरान कि आप उसके सामने आइए और आपने जो भी देखा है वो आप उसे इन्फॉर्म करिए। अब आईओ जो है वो ऐसे लोगों को नहीं बुला सकता पुलिस स्टेशन के अंदर जो 15 साल के नीचे के हैं, पैंसठ साल के ऊपर के हैं, या कोई वुमेन है, या कोई मेंटली या फिजिकल फिजिकली डिसेबल्ड पर्सन है। आईओ ऐसे लोगों को पुलिस स्टेशन में नहीं बुला सकता है। इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को, पुलिस ऑफिसर को स्वयं खुद उन ऐसे विटनेसेस के पास जाना पड़ेगा स्टेटमेंट रिकॉर्ड करने के लिए या इंफॉर्मेशन गेन करने के लिए। अब क्वेश्चन एक और आता है जो पूछा जाता है एमसीक्यूज़ के एमसीक्यूज़ के रिगार्डिंग कि अगर विटनेसेस को, इन विटनेसेस को पुलिस ऑफिसर ने पुलिस स्टेशन में बुला दिया है तो आप क्या एक्शन ले सकते हैं उस पुलिस ऑफिसर के अगेंस्ट में? तो ऐसे में आप section 166 ए आईपीसी की कार्रवाई कर सकते हैं उसके अगेंस्ट में, जिसके अंदर उसको रिगरस इम्प्रिजनमेंट मिलेगी, कठोर कारावास, छः महीने से दो साल तक की सज़ा एंड जुर्माना, साथ में जुर्माना भी मिलेगा। फिर हम देखेंगे कि अगर विटनेसेस को पुलिस स्टेशन में बुलाया जा रहा है, उसके रेजिडेंस के अलावा उसे कहीं बुलाया जा रहा है, तो उसे रीजनेबल एक्सपेंसेस दिए जाएंगे। अब आईओ जो है वो विटनेसेस को ओरली भी एग्जामिन कर सकता है और विटनेसेस बाउंड है, ध्यान रखिएगा, विटनेसेस बाउंड है क्वेश्चंस का सही सही जवाब देने के लिए, पर वो उन क्वेश्चंस का जवाब देने के लिए बाउंड नहीं है जिसमें जो क्वेश्चंस उनको गिल्ट की तरफ या उन पे जुर्माना, उन पे क्रिमिनल चार्जेस या उन पे पेनल्टी इंपोज करता है, तो विटनेसेस वैसे क्वेश्चंस के आंसर को देने के लिए डिनाई कर सकता है। और सेम यही राइट आपको आर्टिकल के कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 20 के अंदर भी आपको मिली हुई है, 20 के 20 के 3 में, ठीक है। अब आईओ जो है, अब आईओ ने एग्जामिनेशंस ओरली कर लिए हैं स्टेटमेंट्स। अब आईओ ओरली एग्जामिन करने के बाद उन स्टेटमेंट्स को अगर लगता है रेलेवेंट है केस से और इम्पोर्टेंट है, तो उन्हें वो राइटिंग में रिकॉर्ड करेगा और एक सेपरेट रिकॉर्ड बनाएगा उस विटनेसेस के स्टेटमेंट्स का। अब जब स्टेटमेंट जो है अगर वो विक्टिम के रिकॉर्ड होने हैं रेप ऑफेंसेस के दौरान, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, अगर स्टेटमेंट विक्टिम के रिकॉर्ड होने हैं रेप ऑफेंसेस के विक्टिम का, तो वो रिकॉर्ड वुमेन पुलिस ऑफिसर ही करेगी या वुमेन ऑफिसर करेगी, ध्यान रखना। वर्ड यूज़ किया गया है शेल, यानी पुलिस ऑफिसर के पास कोई लिबर्टी नहीं है, कोई डिस्क्रिप्शन नहीं है, वो बाउंड है। जब रेप ऑफेंसेस के विक्टिम के स्टेटमेंट्स लिए जाते हैं तो कौन स्टेटमेंट रिकॉर्ड करेगा, वुमेन पुलिस ऑफिसर या कोई वुमेन ऑफिसर ही करेंगी। ये सेम की सेम ऐसी बात लिखी गई है, कहाँ पे लिखी गई है, section 154 के अंदर, section 154, हाँ, सेम बात section 154 में भी लिखी गई है कि जब आप एफआईआर रिकॉर्ड करते हैं, एफआईआर आप इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड करते हैं तो उस इंफॉर्मेशन को भी जो रिकॉर्ड करेगा, जो नोट करेगा, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट लेगा, वो भी वुमेन पुलिस ऑफिसर ही होनी चाहिए। वहाँ पे भी वर्ड शैल यूज़ किया गया है, वहाँ पे भी पुलिस के पास कोई अथॉरिटी नहीं है। और एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि जो स्टेटमेंट हम पुलिस ऑफिसर को दे रहे हैं, जो स्टेटमेंट पुलिस ऑफिसर को दे रहे हैं वो साइन करने की ज़रूरत नहीं है। आप बाउंड नहीं हो उन स्टेटमेंट को साइन करने के लिए। अब हम देखेंगे कि एविडेंशियरी वैल्यू क्या होती है 161 के स्टेटमेंट्स की। जो स्टेटमेंट्स है section 161 के अंदर हमने दिए हैं, उनकी एविडेंशियरी वैल्यू क्या है। अब उनकी एविडेंशियरी वैल्यू क्या है कि वो सिर्फ और सिर्फ, ध्यान रखना, वो सिर्फ और सिर्फ कॉन्ट्राडिक्ट करने के लिए यूज़ होती है विटनेसेस को, और कोई पर्पस के लिए यूज़ नहीं हो सकता। वो सिर्फ और सिर्फ कॉन्ट्राडिक्ट के लिए यूज़ होगी, कोरोबोरेशन के लिए भी यूज़ नहीं होगी, ध्यान रखना। तो एविडेंशियरी वैल्यू क्या है जो 161 के स्टेटमेंट्स की, कि वो सिर्फ कॉन्ट्राडिक्ट करने के लिए यूज़ होता है। बल्कि जो एफआईआर, जो इन्फॉर्मेशन हम रिकॉर्ड करते हैं section 154 के अंदर, वो कॉन्ट्राडिक्ट और कोरोबोरेट दोनों करने में यूज़ आती है। और कॉन्ट्राडिक्शन हम कहाँ पे करते हैं? कॉन्ट्राडिक्शन हम करते हैं section 145 एविडेंस एक्ट के अंदर, आईईए के section 145 के अंदर हम कॉन्ट्राडिक्शन करते हैं। और कोरोबोरेशन हम कहाँ करते हैं? कोरोबोरेशन हम करते हैं section 157 एविडेंस एक्ट का, ध्यान रखना। तो क्या ध्यान रखने वाली बात है कि एफआईआर का यूज़ दोनों में आता है, कॉन्ट्राडिक्ट करने में भी, कोरोबोरेट करने में भी, पर 161 के स्टेटमेंट का यूज़ सिर्फ और सिर्फ कॉन्ट्राडिक्ट करने में आएगा। अब एक क्वेश्चन आता है कि क्या section 161 के स्टेटमेंट सब्सटेंशियल एविडेंस है? तो जैसा कि अभी मैंने कहा कि वो सिर्फ कॉन्ट्राडिक्ट करने के काम आते हैं, तो वो सब्सटेंशियल एविडेंस नहीं है, और एविडेंस के सेक्शन 145 के अंदर सिर्फ कॉन्ट्राडिक्शन के लिए यूज़ होंगे। अब यह है, अब इंपॉर्टेंट पॉइंट जो अटमोस्ट है section 161 का एक्सेप्शन, section 161 के स्टेटमेंट्स का एक्सेप्शन। क्या section 161 के स्टेटमेंट सब्सटेंशियल एविडेंस की तरह भी यूज़ किया जा सकता है? कब? जब वो सेक्शन 32 क्लॉज 2 और सेक्शन 27 एविडेंस एक्ट की कैटेगरी में आ जाता है। मतलब जब वो स्टेटमेंट डाइंग डिक्लेरेशन की कैटेगरी में आ जाते हैं, या जब उन स्टेटमेंट के बेसिस पे कुछ प्रोडक्शन होता है, कुछ डिस्कवरी होती है, तो वो स्टेटमेंट जो भी पुलिस ऑफिसर रिकॉर्ड कर रहा है वो सब्सटेंटिव पीस ऑफ एविडेंस की कैटेगरी में आ जाता है, उनका एविडेंशियरी वैल्यू चेंज हो जाती है। अब एक क्वेश्चन और दिमाग में आएगा कि सर पुलिस ऑफिसर, हमने, हमारे पास राइट तो है कि पुलिस ऑफिसर को दिए हुए स्टेटमेंट हमें साइन नहीं करने, पर क्या जब उस स्टेज में क्या जब वो स्टेटमेंट हमने गलती से साइन कर दिया या पुलिस ऑफिसर ने वो स्टेटमेंट ज़बरदस्ती साइन करवा दिया है, तो ऐसे केस में कोर्ट देखेगा कि 161 के स्टेटमेंट अगर साइंड आते हैं तो कोर्ट ऐसे स्टेटमेंट्स को कॉशन के साथ यूज करेगा।
कॉशनरी अप्रोच लेगा एविडेंस को अप्रिशिएट करने में। एविडेंस को ब्लाइंड फोल्डेडली अप्रिशिएशन नहीं मिलेगा, कॉशन के साथ ही उसको यूज़ किया जाएगा एविडेंस में। यानी साइन करना नहीं करना बराबर है, ऑलमोस्ट सेम है। अगर साइन नहीं किया हुआ है तो वो फिर भी कोर्ट नॉर्मल नेचर के अंदर यूज़ कर सकता है, कॉशियस अप्रोच ना ले। पर 161 के स्टेटमेंट्स में अगर साइन कर दिया तो कोर्ट कॉशन लेगी, कॉशियस अप्रोच लेगी उन एविडेंस को, उन स्टेटमेंट को एविडेंस अप्रिशिएट करने में एविडेंस के अंदर। अब हम देखते हैं कि अगर एविडेंस को डीले किया गया है, अगर 161 के स्टेटमेंट को डीले किया गया है रिकॉर्ड करने में, तो उसका क्या रोल होता है? उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अगर 161 के स्टेटमेंट देरी से रिकॉर्ड गए हैं पुलिस ऑफिसर के द्वारा, तो जनरल रूल ये है कि उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वो विटनेस की टेस्टिमनी को डिसक्रेडिट नहीं कर देगा। पर एक्सेप्शन है, ध्यान रखना फ्रेंड्स, एक्सेप्शन है इसका। अगर विटनेसेस उस वक्त अवेलेबल थे सीन पे, जब आईओ इन्वेस्टिगे-, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर या पुलिस ऑफिसर सीन पे गया विजिट करने और उस वक्त विटनेसेस वहाँ अवेलेबल थे और फिर भी डीले किया गया है एविडेंस को रिकॉर्ड करने में, तो ये एक सस्पिशन ज़रूर क्रिएट करेगा प्रोसिक्यूशन के केस में कि ये मैलाफाइड केस भी हो सकता है। That's all for the day friends, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करिए। Thank you, have a good day.